इस वार सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? विकास मुद्दा है सबसे बड़ा विकास मुद्दा है और विकास और अंगाबाजीला प्रोसेस में है सेरी सिमेंट नभी नगा थर्मल पावर कुछ उपलब्लियां है जी राखा ऐसा नहीं है कि अभी कुछ काम नहीं हुआ है मिर्टबाय जो उतरकोल नहर था उसको जीवन्च किया गया है है ना उसका अभी काम अभी चल रहा है जारी है इसलिए प्रोसेस में है क्या और होना चाहिए और होना चाहिए रोजगार पर ठोड़ा साथ द्यान जिला में होना चाहिए उसमें फोकस होना चाहिए लेकिन अभी हम यह कर रहा है कि जैसे हम राज़त को भोट दे रहे या विपक्षी पार्टी जो भी है आखिर दे कर हम क्या करेंगे अगर पुन बहुमत में नहीं आती है तो अपने आप में सर्फोटोवल होगा अभी इनका परधानमंदी का कोई कंडिडेट भी नहीं है हम किसको कहें हम कि अगला परधानमंदी माल लिए जिए हम भोमत में राज़त को यहां से भोट देते हैं कौन परधानमंदी होगा इसका जवाब कौन देगा अभी तो सीट के लिए मारा मारी चल रहा है तो परधानमंदी कौन बनेगा हम कैसे कहा दे कि इसे परधानमंदी अगला बनेगा लेकिन कम से कम नेशन ये बीजेपी के साथ तो है कि परधानमंदी नेजेनर मोटी बनेंगे और उनका काज भी रहा है काज भी रहा है 370 जैसे धारा जो ना जाने कितने बरसों से लादा गया था जम्मू कार्शमीर में आस्माप हुआ है वहाँ पे राम मंदीर टेंट में प्रभूर सी राम हम अपने घरों में आराम से रह रहे हैं प्रभूर सी राम उनके भग्त हम लोग है उनको टेंट में रखा गया है कार सेव को पर गोली चलाया गया है इस सारी मूडों को डेखते हुए हम लोग बीजेपी को स्वपोर्ट कर रहे हैं पांच राज्जी है 61 सहर 150 प्रोजेक्ट और एक वास्तू विहार नई सोच नया घर बनाए रखिये अपना प्यार सेवा में है वास्तू विहार आपके बच्चों के स्वारगिन और उजबल भविश्य के लिए हम हैं हमेशा ततपर हम हैं गुरुगोविन सिंग पाबलिक स्कूल कॉलेज ओफ इंजीनिरिंग और मैनेजमेंट अप्रूफ बाई AICTE और एफिलेटेड बाई जाकन उनिवर्सिटी ओफ टेक्नोलोजी रांची हमारा उदेश है स्टूडेंस को व्ल्ड क्लास एजुकेशन के साथ टेक्नोलोजी मैनेजमेंट के फील में पेपर ट्रेनिंग और रिसर्च के अवसर मुहया कराना हमारा मिशन एस्पारिंग टेक्नोलोजिस्ट और अंथ्रप्नोर्स को उनकी मंजिल तक पहुचाना है इसके लिए हमारे पास है बहतर इन इंफ्रस्ट्रक्चर और मार्क दश्चन के लिए क्वालिफाइट फैकल्टी जब अपने राज जहारकंड और अपने शहर बोकारों में मिल रहा है वर्ड क्लास अजुकेशन तो फिर कहीं और क्यों जाना आप पधारे हमें आपके स्वागत को तयार करेंगे आपके सपनों को साकार